अस्सलाम वालेकुम students, welcome to bio with Aneela. Class tenth का जो टॉपिक आज हम स्टार्ट करने लगे हैं variation lead to evolution start करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली बेटा हम लोग evolution और variation वाला टॉपिक बार बार डिस्कस कर चुके हैं। Variation कहते हैं जो एकदम से variation चेंज को कहा जाता है, और evolution कहते हैं with the passage of time जब ऑर्गेनिजम्स इवॉल्व होते हैं from unicellular to multi cellular, इसको evolution कहा जाता है, ठीक है। तो हमारे पास आमतौर पे बायो के अंदर जो evolution होती है उसको ऑर्गेनिक evolution या बायोलॉजिकल evolution कहा जाता है। आपकी बुक में जो ये टॉपिक मेंशन है ऐसा बहुत ज़्यादा पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं भी है, इसमें डिफरेंट थ्योरीज के बारे में मेंशन है। थ्योरीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो अक्सर एमसीक्यूज़ में आ जाती हैं, ठीक है। तो हमारे पास सबसे पहले क्या आ जाता है कि एक evolution होती है जिसको हम लोग ऑर्गेनिक evolution कहते हैं। ऑर्गेनिक evolution का दूसरा नाम है बायोलॉजिकल evolution, इसको बायोलॉजिकल evolution भी कहा जाता है। बे-, बेसिकली बेटा जी हमारे पास क्या है, ऑर्गेनिक या बायोलॉजिकल evolution वो प्रोसेस है जिसमें कि with the passage of time जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स या उनके फीचर्स जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता चेंज हो जाते हैं with the passage of time. तो ये हमारे पास क्या है, ऑर्गेनिक evolution कहा जाता है। Basically change in the features और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ पॉपुलेशन, पूरी की पूरी आबादी के जो फीचर्स जो होते हैं वो चेंज हो जाते हैं with the passage of time. Slow and gradual होता है ये ऑर्गेनिक evolution या बायोलॉजिकल evolution होती है। और ये बेसिकली दो स्टेप्स में होती है। पहले ये होता है कि ऑर्गेनिज्म जब चेंज होते हैं तो उनका जेनेटिक मटेरियल भी चेंज हो जाता है, उनके जीन्स में चेंज आती है जो कि फिर आगे इनहेरिट हो जाती है, और एक तरह के ऑर्गेनिजम्स से डिफरेंट तरह की नई स्पीशीज होती है वो बन जाती हैं, इसको कहा जाता है ऑर्गेनिक evolution, ठीक है ना जी। मतलब नई वैरायटी एक बन जाती है, पहले पुराने ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनसे न्यू वैरायटी आ जाती है। अभी मैं आपको डार्विन और लेमार्क वगैरह के हवाले से बताती हूँ। तो ऑर्गेनिक evolution या बायोलॉजिकल evolution की डेफिनेशन इस पर इसमें टॉपिक में इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये किस दो इसके क्या तरीके हैं कि एक तो पहले ऑर्गेनिजम्स की जब चेंज आती है तो उनका जेनेटिक मटेरियल भी चेंज होता है, अल्टर हो जाता है, चेंज हो जाता है और फिर वो आगे इनहेरिट हो जाता है, आगे चला जाता है। और दूसरा ये होता है कि एक ही तरह के जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनसे नई वैरायटीज़ जो हैं वो जन्म ले रही हैं, थोड़ा बहुत evolution हो रही है। बेसिकली बेटा जी आजकल भी इतनी तरक्की हो गई कि इवन जो आपके घरों में चूंटियाँ भी पाई जाती हैं वो भी इवॉल्व हो गई हैं। आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़ अपने आप को इवॉल्व कर रही है। आप लोग पहले उनके ऊपर जो है वो अभी अभी की एग्जांपल इसलिए दे रही हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि पहले जो एंट्स होती थी वो आप कूपेक्स वगैरह डालते थे तो मर तो अभी भी जाती हैं, मगर आहिस्ता आहिस्ता ऐसी स्पीशीज़ आ रही हैं कि वो इस चीज़ पे ओवरकम कर जाती है कि उन पे कूपेक्स वगैरह भी जो होता है वो असरअंदाज नहीं होता, या डिफरेंट कीड़े मार अद्वियात उन पर असरअंदाज नहीं होते, नित नई स्पीशीज़ आ रही हैं। तो ये evolution है कि ऑर्गेनिजम्स अपने आप को with the passage of time evolve करें, चेंज होते जा रहे हैं। पहले उन, पहले जो थे वो कुछ थे, अब वो जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को चेंज कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये हमारे पास बेसिकली evolution है। Evolution के बारे में या आहिस्ता आहिस्ता स्पीशीज़ कैसे चेंज हुई हैं, बहुत सारे साइंटिस्ट ने अपने अपने तरीके बताए, अपने अपने काम बताए। जिन्होंने सबसे पहले evolution का हिंट दिया था वो बफन साहब थे। इन्होंने बताया था कि evolution भी कोई चीज़ होती है। इसके बाद इन्हीं के कंट्री मेड थे जो कि इन्हीं के मुल्क में रहने वाले थे, उनका लेमार्क था। लेमार्क की evolution की थ्योरी बहुत ज़्यादा जो है वो काफ़ी अर्से तक यूज़ रही है। इन्होंने बड़े मज़े के evolution इन्होंने एक बताया पॉइंट।
कि लेमार्क साहब ने कहा कि use and misuse of organs, के जो आप अज़ा यूज़ करते हो वो ज़्यादा डेवलप हो जाते हैं और जिनको आप नहीं यूज़ करते वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाता है। इन्होंने स्नेक की एग्जांपल दी कि स्नेक जो थे वो किसी ज़माने में जो थे वो क्रॉल करते नहीं करते थे बल्कि चलते थे, उनके चार टांगे थी, क्योंकि जो स्नेक का स्केलेटन था वो ऐसा पाया गया कि उनमें शायद लेग्स के निशान पाए गए। तो इन्होंने देखा कि मगर जो स्नेक वगैरह थे वो अपने एनिमी से बचने के लिए हमेशा क्रॉल करता था, तो आहिस्ता आहिस्ता उसकी टांगें ख़त्म हो गई। तो ये मीन्स कि उन्होंने अपनी लेग्स को यूज़ नहीं किया और वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गई। हमें तो पता है कि स्नेक शुरू से जो है वो बगैर टांगों का ही है, मगर लेमार्क ने ये थ्योरी पेश की थी। फिर आपको पता है जब एक पर्सन एक काम करता है तो उसको प्रूफ और डिसप्रूव करने के लिए बहुत सारे लोग जो होते हैं वो उठ खड़े होते हैं। बहुत सारे लोगों ने फिर एक्सपेरिमेंट किया, बाद में लेमार्क की थ्योरी को गलत साबित कर दिया गया कि उन्होंने तो ये कहा था कि जो ऑर्गन यूज़ होता है वही ज़्यादा डेवलप होता है और जो नहीं होता वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो लेमार्क ने भी और बफे ने, बफे ने तो सिर्फ evolution का आइडिया दिया था, लेमार्क ने evolution पे काफ़ी काम किया था, मगर बेसिकली बेटा जो सबसे ज़्यादा काम evolution पे हुआ है वो डार्विन साहब का हुआ है। डार्विन जिन्होंने एक थ्योरी दी थी कि जिन्होंने ये भी कहा हुआ है कि इंसान जो कहीं ना कहीं मंकी से जो वो ओरिजिनेट हुआ है। ओके, हमारे पास क्या है, हालांकि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ओके, हमारे पास क्या है, दो थ्योरीज हैं। एक तो जो थ्योरी है उसका नाम है हमारे पास theory of special creation. Theory of special creation जो है वो ये कहती है, जो कि बाद में एंटी evolution पर्सन थे उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया था। इसके मुताबिक ज़मीन पे ज़िंदगी का आगाज़ आज से कुछ हज़ार साल पहले ही हुआ है, ठीक है। मीन्स के इससे ज़्यादा कोई evolution वगैरह नहीं हुई, ऐसा ही आप लोग पैदा हुए मगर आज से कुछ हज़ार साल पहले जो है ज़िंदगी में ज़िंदगी का आगाज़ हुआ, बाद में इसको आइडिया को रिजेक्ट किया गया। डार्विन ने जो थ्योरी पेश की थी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उनकी थ्योरी का नाम है theory of natural selection. Natural selection इसको कहा जाता है, या origin of species by natural selection. Species का ओरिजिन, स्पीशीज़ का दुनिया में आना बाय नेचुरल सिलेक्शन। डार्विन ने ये कहा था कि ऐसा नहीं होता। लेमार्क की पहले मैं आपको बात बताती हूँ, उन्होंने जो जब ये बात बताई थी कि मैंने तो बताया कि उन्होंने ऑर्गन्स को ज़्यादा यूज़ किया। लेमार्क ने जिराफ के ऊपर, ये आपकी बुक में मेंशन है, एक एक्स्ट्रा बात है, मैं बस आपको समझाने के लिए बता रही हूँ कि लेमार्क ने जो बताया था कि जो जिराफ थे, जो ज़राफे होते हैं, पहले वो छोटी गर्दनों वाले थे और वो घास खाते थे, मगर वक्त के साथ ही वो कि घास ख़त्म हो गई और बड़े दरख्त जो है वो रह गए। तो उन्होंने अपनी गर्दनों को पत्ते खाने के लिए स्ट्रेच किया तो वो स्ट्रेच ही हो गई और वो फिर आगे इनहेरिट भी हो गई। जैसे कि अभी मैंने बायोलॉजिकल evolution में आपको बताया कि उनके जीन्स ही चेंज हो जाते हैं, वो आगे इनहेरिट हो जाते हैं। डार्विन ने बाद में बताया लेमार्क के आइडिया को कि ऐसा नहीं था, शुरू में ही छोटी गर्दनों वाले जिराफ भी थे और बड़ी गर्दनों वाले जिराफ भी थे। तो जो छोटी गर्दनों वाले जिराफ थे वो घास खाते थे और बड़ी गर्दनों वाले जो जिराफ थे वो घास भी खाते थे और पत्ते भी खाते थे, ठीक है। तो जब इधर पैसेज ऑफ टाइम घास ख़त्म हो गई तो पत्ते रह गए, तो वो जो ज़ाहिर बात है जो बेचारे घास खाते थे वो ख़त्म हो गए और जो पत्ते खाते थे वो सर्वाइव करके, क्योंकि उनकी गर्दनें लंबी थी और वो पत्तों तक पहुँच सकते थे। डार्विन ने ये कहा था कि जो अपने आप को कुदरत के मुताबिक ढालता है वही आगे सर्वाइव करता है, या जो जिनको कुदरत चुन लेती है, नेचुरल सिलेक्शन, इनकी थ्योरी का मतलब नेचर, नेचुरल सिलेक्शन, कुदरत ने उनको चुना। कुदरत ने उनको चुनने का मतलब है कि उन ऑर्गेनिजम्स ने अपने आप को अडॉप्ट किया एनवायरनमेंट के मुताबिक, तभी वो सर्वाइव किए, वरना वो सर्वाइव ना करते, ठीक है। तो डार्विन की ये थ्योरी थी और इनकी इन्होंने पाँच साल पूरी एक जर्नी की थी अपनी एक शिप के ऊपर, जिसको हिज मेजेस्टी शिप कहा जाता है, इसका नाम बीगल है। बीगल इनकी जी वो शिप का नाम था जिस पे उन्होंने पाँच साल पूरी जर्नी, वॉयज का जिक्र है आपकी बुक में कि डार्विन ने अपने पाँच साल डिफरेंट आइलैंड्स पे गए थे, वहाँ की डिफरेंट स्पीशीज़ देखी थी, हर हर आइलैंड पे जाके डिफरेंट प्लांट और डिफरेंट एनिमल की स्पीशीज़ को उन्होंने ऑब्जर्व किया। तो फिर उसके बाद उन्होंने इतने अरसे के बाद, और इनकी जो शिप का नाम था वो क्या था, बीगल उसका नाम था। और उसको इन्होंने जब ये इस पे शिप पे सारी सफ़र करने के बाद एट the end उन्होंने अपनी थ्योरी पेश की थी, थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, कि नेचर जिनको चुनती है या जो अपने आप को कुदरत के मुताबिक ढालते हैं वही आगे इवॉल्व करते हैं। मैं आप लोगों में भी अभी भी यही होता है बेसिकली बेटा कि जून जून ज़माने के साथ अपने आप को थोड़ा बहुत आपको इवॉल्व करना पड़ता है, ठीक है ना। Evolution हर चीज़ में ही हो रही होती है, चाहे हमारे सेल्स नहीं चेंज हो रहे, बॉडी नहीं चेंज हो रही, बायोलॉजिकल evolution और चीज़ है, मगर वैसे तो आप अपने आप को भी ओवरऑल ग्रूमिंग, हम आप हम तो अपने आप को खैर ग्रूमिंग का नाम देते हैं, मगर evolution ये है कि यूनिसेलुलर से आहिस्ता आहिस्ता मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है वो बनते हैं, ये evolution में आता है। और तो डार्विन की जो थ्योरी थी उसके बाद साइंटिस्ट ने ये एटीन सेंचुरी तक इनकी थ्योरी काफ़ी ज़्यादा रही, फिर कुछ लोगों ने इसको डिसप्रूव भी किया, और फाइनली फिर हमारे पास नाइनटीन सेंचुरी में, नाइनटीन ट्वेंटी और थर्टी की एरा में हमारे पास साइंटिस्ट ने ये देखा कि जो मेंडल ने जो जेनेटिक्स पेश की थी वो और जो डार्विन की थ्योरी थी कहीं ना कहीं ये मिलते जुलते ही थे। और उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ताला नेचुरल सिलेक्शन के बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे। बस आज डिफरेंट आप लोगों को थ्योरीज ही बताई हैं। एक जो थी हमारे पास थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन है, और ये थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन ये जो थी ये डार्विन ने दी थी, और use and misuse of organs तो लेमार्क ने दी थी। आपके बुक के अंदर ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में लेमार्क का नाम मेंशन है, मगर उनका काम नहीं मेंशन, उनका काम का थोड़ा बहुत आइडिया इसलिए दिया तो क्या कि आपको डार्विन की भी समझ आ जाए। बस यही आज का हमारा टॉपिक है। I hope कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।